हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं अंकित एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Academy 24x7 के इस यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, तो आप जैसा कि सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद की वैकेंसी से अभी क्या है आपका सभी रिलेटेड काम चल रहा है। यानी कि काम चल रहा है से क्या मतलब है कि आपका प्री का एग्जाम हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, कट ऑफ आ चुका है, आपने मेंस के लिए अप्लाई भी कर दिया है। ठीक है, तो अब आयोग की तरफ से एक विज्ञापन जारी किया गया है, नोटिफिकेशन जारी किया गया है। क्या जारी किया गया है? बहुत से लोगों के सवाल थे कि सर आखिरकार हम अपना डॉक्यूमेंट कैसे भेजें, जो ऑफलाइन डॉक्यूमेंट सभी निकाल करके उनकी फ़ोटोकॉपी को कलेक्ट करके, ठीक है ना, उनको आयोग को भेजना था। तो सभी के मन में बहुत सवाल था, तो उसका सॉल्यूशन अब आयोग ने नोटिफिकेशन जारी करके बता दिया है। ठीक है, अब बहुत से लोग अगर फिर से ये कंफ्यूजन आएगा, फिर से ये सवाल आएगा कि सर ये नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा, तो मैंने आपको हर बार दिखा करके बताया है कि आपको कैसे जाना है, आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पर आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है ना, अपडेट, लेटेस्ट अपडेट की कैटेगरी में जाइएगा वहाँ पर, या फिर आपको वेबसाइट में ऊपर स्क्रॉल करता हुआ एक नोटिफिकेशन दिखेगा, वहाँ से जाकर के आप क्लिक करेंगे तो आप ये नोटिफिकेशन आपका डाउनलोड हो जाएगा। इस तरीके से देख सकते हैं आप। अगर नहीं देखना चाहते तो चलिए हम हालांकि यहाँ पर पूरा डिस्कस करने वाले हैं आपको क्या छूट दी गई है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड। तो चलिए पढ़ते हैं पूरा एक एक और आ-, आसानी से इसको थोड़ा आराम आराम से इसको डिस्कस करते हैं, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है ना। हाँ, पसंद आ, आती है जानकारी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। मैंने कहा था ना पचास हज़ार का टारगेट हम लोगों को जल्दी से अचीव करना है, तो जल्दी से इसको कंप्लीट कराइए, लाइक और शेयर करिए, और जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब करके जाना है। ठीक है ना। हाँ, तो उत्तर प्रदेश विधान परिषद, देखिए मैं पढ़ रहा हूं, उत्तर प्रदेश विधान परिषद सचिवालय के रिक्त पदों पर विज्ञापन संख्या के संदर्भ में मुख्य परीक्षा हेतु सफल अभ्यर्थियों से ऑनलाइन एवं ऑफलाइन आवेदन करने हेतु दिनांक 11/12/2020 को महत्वपूर्ण दैनिक समाचारों में विज्ञप्ति प्रकाशित करते हुए ऑनलाइन आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि 22/12/2020 निर्धारित की गई थी। ठीक है, यानी कि जो ऑफ ऑनलाइन आपको आवेदन करना था उसकी लास्ट डेट क्या थी, 22 तारीख थी। फिर क्या करना था आपको, कतिपय कारणों से ऑफलाइन आवेदन पत्र का प्रारूप एवं तत्संबंधी निर्देश अभिकरण द्वारा किंचित विलंब से वेबसाइट पर अपलोड किया जा सके। यानी कि आपको एक ऑफलाइन फॉर्मेट भी दिया गया था, उसको भी आपको डाउनलोड करना था और उसको भर करके, अ, आयोग को भेजना था, लेकिन आयोग उसको अपलोड करने में, वेबसाइट को अपलोड करने में देरी हो गई। ठीक है ना, तो उसी का हर्जाना अब आयोग भर रहा है और क्या ये कहें कि उसी का बेनिफिट आपको मिल गया। क्या मिल गया देखिए भैया, तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट क्या कहता है कि उपरोक्त के संबंध में अभ्यर्थियों के समक्ष आने वाली कठिनाई के दृष्टिगण, दृष्टिगत सम्यक विचारोपरांत यह निर्णय लिया गया कि मुख्य परीक्षा हेतु सफल अभ्यर्थी जिनके द्वारा ऑफलाइन ऑनलाइन आवेदन पत्र की प्रतियां विधान परिषद सचिवालय को प्रेषित कर दी गई हैं को छोड़ते हुए अन्य अभ्यर्थी को अब ऑफलाइन ऑनलाइन आवेदन पत्र तथा शैक्षिक अर्हताओं की प्रतियां विधान परिषद सचिवालय को प्रेषित करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, आपको इस वर्ड पर ध्यान देना है, आवश्यकता नहीं है, यानी कि ना हुआ ना तो अब आपको फॉर्म भेजना है आयोग को और ना ही अपने डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी आपको भेजनी है आयोग को, यानी कि बहुत ही बड़ा रिलैक्सेशन आपको मिल गया। और आयोग ने यह भी क्लियर किया जिसने भेज दिया भेज दिया, ठीक है ना। अब अगर आप अभी भी भेजने जा रहे हैं, पोस्ट करने जा रहे हैं, तो अब आप पोस्ट नहीं करनी है, ठीक है ना। अच्छा, क्या करना है, पोस्ट नहीं करनी है तो क्या करना है, ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट आगे पढ़ते हैं, कुछ लाइनें और बाकी हैं। अभ्यर्थियों को परामर्श दिया जाता है कि वेबसाइट पर, ये आपकी वेबसाइट दी गई है, कि ऑफलाइन आवेदन पत्र का प्रारूप डाउनलोड कर लें तथा उसे पूर्ण रूप से उसे पूर्ण रूप से भरने के उपरांत अपने पास सुरक्षित रख लें तथा उक्त आवेदन पत्र मूल अभिलेखों के मिलान के समय व्यक्तिगत रूप से विधान परिषद सचिवालय के समक्ष अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत करें, ठीक है ना। हम्म यानी कि जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, लिखा है ना, मूल अभिलेखों के मिलान के समय जब आप वहां पर जाएंगे, मूल रूप से वहां पर उपस्थित होंगे और जो सक्षम अधिकारी होगा उसके सामने आपको वो डॉक्यूमेंट पेश करने, ठीक है ना। तो आप फॉर्मेट को डाउनलोड कर लें, उसको अच्छी तरीके से भर लें, कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप फिर से डाउनलोड कर लें और फिर से उसका प्रिंट आउट निकलवा करके फिर से भर लें, ठीक है ना। हाँ, तो आयोग ने आपको एक बहुत ही बड़ी राहत दी है। अब आपको कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा कि सर ऑनलाइन वाला फॉर्म भेजना है या जो अभी वो फॉर्मेट अपलोड किया गया था उसको भेजना है या दोनों को भेजना है, सारा कंफ्यूजन क्लियर कर देना है, ठीक है ना। आपने जो ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा है उसका भी प्रिंट आउट ले लेना है और जो फॉर्मेट अपलोड किया गया था ऑफलाइन वाला, ठीक है ना, कि हाँ, कि उसको डाउनलोड करिए और भर कर भेजिए, ठीक है ना, ऑफलाइन वाला। तो यानी कि ऑनलाइन वाला भी आपको डाउनलोड कर लेना है और ऑफलाइन वाला भी डाउनलोड करना है। कहाँ मिलेगा अभी ऑनलाइन ऑफलाइन? तो ऑनलाइन तो आपने जब मेंस के लिए अप्लाई किया तो जब कंप्लीट फॉर्म हो गया, आपने ऑनलाइन सबमिट कर दिया तो उसकी फोटो कॉपी आपके मिल गई होगी, ठीक है। और ऑफलाइन वाला भी फॉर्मेट वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया था, ठीक है ना। तो वहां पर जाकर के वो आप डाउनलोड कर लें और पेन से भर करके अपने पास रख लें। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का नंबर आए तो बस उसको आपको दिखा देना है बिना किसी दिक्कत के साथ, ठीक है ना। आई थिंक आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी। हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पसंद आती है तो लाइक और शेयर जरूर से करो। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए, लेटेस्ट अपडेट के लिए, तुरंत अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल से भूलना नहीं है, ठीक है ना। लाइक और शेयर जरूर से कर देना है। विधानसभा की भर्ती आई हो गई है, आ, आ चुकी है आपकी, उसका सिलेबस बस वीडियो एक से दो दिन में थोड़ा सा लेट डिले हो रहा है, लेकिन आपका आ जाएगा। और anusewak का मेंस का सिलेबस में नज़र बनाए हुए हूँ, जैसे ही आपका कोई अपडेट आता है, पूरी की पूरी उम्मीद है आपका एक से दो दिन से दो दिन में आपका मेंस का सिलेबस आ जाना चाहिए, फिर उसी के अकॉर्डिंग आपका वीडियो भी आना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। हाँ, उम्मीद है कि आपका जो anusewak का पोस्ट है उसके लिए मेंस का एग्जाम भी कंडक्ट कराया जाएगा, मेंस का एग्जाम आयोजित करा जाएगा, ठीक है ना। हाँ, अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने का बस देर है, ठीक है। तो जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर से करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।